सो हे गाइज वेलकम बैक और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे विंडोस के कुछ ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की इस के बारे में जो की मैं बैट करता हूं कि 90% लोग जो अभी इस वीडियो को देख रहे होंगे उन्हें नहीं पता होगा सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा वरना कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की हो सकता है आप मिस कर दें सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो के मैंने 50 लाइक का टार्गेट बना के रखा हुआ है सो प्लीज 50 लाइक किसी भी तर से शेयर करके वीडियो को और कैसे भी करके इस पर पूरा करवा दीजेगा बागी चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे ट्रोन भी आप डोनेट कर सकते हैं अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वैलेट का एड्रेस दिया हुआ है और वीडियो को लाइक करना ना भूले तो लेट्स गेट इंट वीडियो तो हेलो गाइस सो चली चलते हैं और स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले शॉटकट की के साथ जो की है विंडोज की प्लस एक्स जिसे खुल जाता है यहां पर हमारा शॉटक क्यें विंडोस की प्लस C जिसे चैट खुलता है इसके बाद हमारा शॉटकट की है विंडोस की प्लस V जिससे हमारा क्लिप बोड हिष्ट्री खुलती है अगर आप इसे यूज करना चाहते हैं तो आपको वान करना पड़ेगा वर्ना यह नहीं काम करते हैं नेक्स्ट हमार की प्लस A प्रेस करते हैं और A प्रेस करने से यहां पर यह जो Wi-Fi Bluetooth और यह वाली जो shortcut menu है यह खुल जाती है then comes Windows की प्लस S maximum लोगों को पता होगा search Windows की प्लस F इससे खुलता है feedback hub next shortcut की है आपकी Windows की plus G जिससे खुलता है यहां पर game bar तो यह games में like fps monitor करने के लिए आप इसे pin कर सकते हैं यहां कहीं भी click कर देंगे तो आप आप game खेलिए और वो side में रहेगा और आप यहां पर benchmarking monitoring कर सकते हैं next दो shortcut keys बताने जा रहा हूं यहां पर Windows में जो mobile में आप आप लोग को मज़ा आता है वह मज़ा आप लोग को यहां पर PC या फिर laptop में आ जाएगा इन दोनों shortcut keys को देखने के बाद और यहां पर चली press करते है Windows की plus H तो यहां पर voice typing enable हो गई है Google तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर Google लिखा हुआ आ गया अब यह यहीं तक सीमित नहीं है आप मतलब Windows में कहीं पर भी आप word खुले हुए हैं आप WhatsApp खुले हुए हैं Facebook खुले हुए कहीं पर भी आपको कुछ बहुत लंबा टाइप करना है तो आप यहां पर इस shortcut key का इस्तमाल कर सकते हैं बहुत ही powerful नेक्स्ट है Windows key plus dot या period इससे कहीं पर भी emoji का यहां पर टूल बॉक्स आपका खुल जाता है जैसे की mobile में होता है तो इससे आप emoji टाइप कर सकते हैं बहुत ही आराम से जैसे आप mobile में टाइप करते हैं कुछ उसी प्रकार से यहां पर काम करती है तो यहां पर आप जाके और पूरी-पूरी emoji यहां पर सर्च कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करके और इससे सलेक्ट करके जहां पर भी आप टाइप कर रहें वहां पर आ जाएगी next जो हमारी shortcut key है वो है windows key plus K windows key plus K दबाने से screencast खुल जाता है तो आप wirelessly किसी भी TV पर screencast कर सकते हैं next shortcut की हमारे पास यहां पर है windows key plus L यह नहीं बताऊंगा क्योंकि maximum लोगों को पता ही होगा कि इस से lock होता है तो यहां पर lock हो गया और उसके बाद next हमारी जो shortcut key है वो है windows key plus Q जिससे हमारा वही start खुल जाता है search box next हमारी shortcut key है windows key plus W जिससे left side से जो जैसे news और यह सब आता है आपके android smartphone में कुछ उसी प्रकार से यह खुल जाता है windows key plus W दबाने से next हम लोग बात कर लेते हैं windows key plus E दबाने से जिससे file explorer आपका खुल जाता है next shortcut की है हमारी windows key plus R बहुत ही famous है run खुलता है उसके बाद आती है windows key plus windows key plus U दबाने से accessibility खुल जाती है इसी के ठीक बाद windows key plus I press करने से settings खुल जाती है अब settings और accessibility सेम नहीं है थोड़ा सा difference है next shortcut की हम लोग के पास जो है वो है windows key plus P उसको दबाने से यहां पर project खुल गया यह देखिए windows key plus P दबाने से यहां पर project खुल गया वही अगर आपने कोई projector लगा रखा है तो screen duplicate करनी है extend करनी है यह वो यह भी बहुत लोगों को पता होगी अब next जो है shortcut वो तो बहुत ही ज्यादा गजब है मतलब आपके पूरे workflow को गजब बना देगा windows key plus one जो पहला पिंड किया हुआ यहां पर आपके task bar में है वो खुल जाएगा windows key plus two उसके next वाला windows key plus three उसके next वाला and so on कुछ और shortcut keys है जो की बहुत powerful है जैसे कि windows key plus equals two वाला symbol तो इसे दबाने से magnifier खुल जाता है तो जीने दिखाई नहीं देता है या दिखाई देने में थोड़ी तकलिफ होती है तो वो इसे यूज कर सकते windows key plus यह वाला दबाते हैं तो भी यही खुलता है आपका emoji टूल बार तो windows key plus colon या period दौनों दबाने से same चीज़ खुलेगी यह भी बहुत ही दमदार shortcut की है वो यह है कि normally अकसर अगर हम लोग print screen दबाते हैं तो screenshot आ जाता है लेकिन उसे कुछ paint में या word में कहीं पर जाकर paste करना पड़ता है क्योंकि वो clipboard में आता है लेकिन अगर मैं windows key plus print screen दबा सेव होता है हमारे pictures में this PC pictures में आपके screenshots folder के अंदर तब shift दबा करके अगर delete key press करते हो तो permanently कोई भी file delete हो जाती है मैं show ने कर पाऊंगा क्योंकि मुझे कुछ करना नहीं है और normal delete करने से normal recycle bin में जाती है यह shift and shift delete का function हुआ उसके अलावा shift और control से आपके selection भी यहाँ पर जो ज्यादा powerful हो जाता है यहां मैंने यह screenshot select किया हुआ है और अगर मैं control press करके यहां last में दबाता हूं तो जिस पे मैं click करता हूं बस वही सारी चीज़े select होंगी बट अगर मैं shift दबा के करूं यही चीज तो देखेगा क्या होगा देखा आपने वहां line से सब कुछ select हो गया सपोज आपके पास 1000 files है आपको line से सुरू से लेकर के आधी तक आपको 500 file select करनी है तब आप क्या करोगी तो इसलिए यह बहुत ही useful selection technique है इसके अलावा जो हमारे keyboard पर extra keys मौजूद होती है home end page down page up and insert इन keys का भी लोग बहुत कम use करते हैं तो वो मैं आपको कोई भी code editor खोल के दिखा देता हूं उसके पहले एक वाज shortcut की छूट गई थी windows की plus tab जिससे task view खुलता है मैं दिखाता हूं कि home और end क्या काम करते हैं यहां पर मैं first line पर हूँ अगर मैं प्रेस करता हूं home आपने देखा line के एगदम starting में चला गया अगर मैं प्रेस करता हूं end line के end पर चला अगर मैं control दबाकर यही चीज़ करूं control end पूरे code segment के last पर करसर चला गया control home पूरे page के starting पर करसर आ गया यह कहीं पर भी कर सकते है word में भी कोई भी code लिखा हुआ है notepad anywhere पेज़ पेज़ डाउन से simple scrolling होती है maximum लोगों को पता होगी इसलिए मैं ज्यादा time waste नहीं करूंगा देख सकते हैं अब एक बहुत ही दमदार shortcut है यहां पर वो है shift दबाकर के end या shift दबाकर के home तो अगर हम लोग प्रेस करेंगे shift end करसर अभी starting पर है लाइन के आप देखेगा क्या होगा shift end पूरी की पूरी लाइन सलेक्ट हो गई अब चाहे कितनी भी लाइन हो आपको माउस से पकड़ के सलेक्ट करना है अब आज के बाद से आप नहीं करेंगे कुछ उसी प्रकार से अगर आपको backward selection करना है suppose मैंने ये code लिख कर यहाँ पर semi-colon के पास मेरा cursor है और मुझे पीछे से पूरा select करना है पूरी लाइन तो मैं क्या करूंगा shift home पीछे side से backward direction में पूरी पूरी लाइन select हो गई अब insert key से क्या होता है इंसर्ट की से simply ये होता है कि अगर आपने गलती से insert की दबा दिया तो जैसे यहाँ पर अगर मैं node और next के बीच मैं space bar प्रेस करूं तो यह simply एक space extra दे देगा लेकिन अगर insert button गलती से दब जाता तो यह उसे end को delete करके और वहाँ पर एक space create कर देता तो यह बहुत समय problem हो जाती है कि लोग पूछते है कि ऐसा कैसे हो रहा है आगे चीज़े delete होते जा रहे हैं space bar दबाने से वह गलती से अपने insert की दबा दिया होगा उसे दोबारा दबा दिजिए वह normalize हो जाएगा यहाँ पर काम नहीं करेगा लग-लग software में आज के date पर यह जो कि बहुत ही powerful universal shortcut keys है windows में चलिए देखते हैं उन्हें अगर हमें किसी भी file को rename करना है जैसे कि यह image जो कि आप सामने में देख रहे हैं तो हम लोग simply इस image को select करेंगे और हम लोग press करेंगे keyboard पर F2 key जैसे ही हमने F2 key press की आप देख सकते है रीनेम आ गया अब हम लोग कोई भी नाम टाइप करके एंटर कर सकते हैं यह सबसे ज्यादा fast तरीका है windows में किसी भी चीज को rename करने का नेक्स्ट जो यूनिवर्सल शॉर्टकट की है windows में वो है हमारी space bar की चलिए देखते हैं उसका क्या काम है तो हम लोग यहाँ पर अपना ही एक YouTube का वीडियो खोल लेते हैं space bar की यह हो गया pause यह किसी भी चीज के लिए है not only video audio के लिए और किसी भी चीज के लिए इनफेक्ट आप space bar प्रेस कीजे ना सिर्प Windows में YouTube पर किसी भी software में कहीं पर भी यह मतलब की एक यूनिवर्सल ही शॉटकट की है play pause का subscribe का बटन दबा दीजे यहाँ पर और वीडियो को भी लाइक कर दी जैसे की 50 likes का target है हमारा तो मुझे पता है 50 views भी ने होंगे but still आप 50 likes का target कोशिश कीजिएगा पूरा करवा देने का अब आपसे इजाज़त लेता हूँ नमस्ते thanks for watching and I will catch you up in the next one